हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार। ज्योतिष ज्ञान में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए इस विशेष अंक में हम चर्चा करते हैं राहु और केतु के राशि परिवर्तन की। हमारे नौ ग्रह होते हैं, नौ में से राहु और केतु जो ग्रह होते हैं ये मात्र छाया ग्रह होते हैं। और छाया ग्रह के साथ साथ राहु का विशेष जो परिवर्तन है वो सभी के लिए एक बात ध्यान रखें, न शुभ है न अशुभ है, क्योंकि सभी के लिए, पूरी दुनिया के लिए शुभ नहीं हो सकता और सभी के लिए अशुभ नहीं हो सकता। अब राहु का जो असर आता है वो कुछ चुनिंदा बातों के ऊपर भी आता है और बाकी डिपेंड करता है आपकी कुंडली किस लगन की है। क्यों? अब राहु 23 सितंबर से राशि परिवर्तन कर रहे हैं। अब 23 सितंबर से राहु का ये राशि परिवर्तन 18 महीनों के लिए है। राहु हमेशा उल्टी गति से चलते हैं, जिसे हम वक्र गति कहते हैं। तो राहु जो उल्टी गति से चलते हैं, राहु वृषभ राशि में कितने दिन रहेंगे? 18 महीने रहेंगे। और केतु किस राशि में चले जाएंगे? केतु चले जाएंगे वृश्चिक राशि में। यानी कि राहु के सामने हमेशा केतु रहते हैं, आमने सामने। राहु केतु की युति से ही कालसर्प योग उत्पन्न होता है, राहु से ही सूर्य ग्रहण उत्पन्न होता है, राहु से ही आपका चंद्र ग्रहण उत्पन्न होता है और राहु से ही नाना भांति के पितृदोष भी उत्पन्न होते हैं। अब आप देख लीजिएगा, राहु दोषों को लगाने वाला ग्रह है और जिंदगी में बहुत ऊंचाई पर ले जाने वाला ग्रह भी है। जहां सूर्य को ग्रहण लगा दे जो ग्रह, वो मामूली नहीं हो सकता। जो ग्रह चंद्रमा को ग्रहण लगा दे वो मामूली नहीं हो सकता। अब इस प्रकार की जब बातें आप सुनते हैं तो मन में घबराहट हो जाती है कि भाई मेरा ग्रह परिवर्तन हो रहा है, मेरी राशि पे इसका क्या असर आएगा, मेरे जीवन पे इसका क्या असर आएगा। तो मैंने जैसे कि अभी अभी कहा कि सभी के लिए ये परिवर्तन शुभ नहीं है और सभी के लिए ये परिवर्तन अशुभ नहीं है। क्यों? राहु एक ही राशि में परिवर्तन हो रहे हैं, सभी राशियों में इनका परिवर्तन नहीं है। अब जैसे किसी का मेष लगन है, किसी का वृषभ लगन है, जिसका मेष लगन है उससे द्वितीय भाव में, जिसका वृषभ लगन है उसके ये लगन में आ गए, जिनका मिथुन लगन है द्वादश में आ गए, द्वादश भाव में आ गए। तो कहने का भाव अलग-अलग लगन के हिसाब से इनका दृष्टिकोण रहेगा। अब उसके साथ-साथ किसको किस ग्रह की महादशा चल रही है, किस जातक को क्या अंतर्दशा चल रही है, किस जातक के जरूरी नहीं राहु कमजोर हो तो हो सकता है चार ग्रह बलवान स्थिति में हो, किसी के हो सकता है दो ग्रह कमज़ोर हों, राहु बलवान स्थिति में आ रहे हों। तो ये बड़ा देखने और समझने का सब्जेक्ट है, इसीलिए सभी को एक कैटेगरी में लेना कि भाई सभी के साथ प्रलय आ जाएगी, सभी के साथ ऐसा हो जाएगा, तो इस बात पर एकदम यकीन कर पाना नामुमकिन है। इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ, पुनः कहता हूँ, आपको डरने की और घबराने की कतई आवश्यकता नहीं है। अब इसी के साथ-साथ एक चीज़ और मैं आपको बहुत अच्छी बता रहा हूँ और मेरी बात को आप दिल से सुनिए। आप लंबे समय से जो धर्म कर्म करते आ रहे हैं उसका भी तो कुछ मायने हैं, उसका भी पॉजिटिव प्रभाव आपके जीवन के ऊपर आएगा। श्रीमद् भागवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने लिखा है कि अच्छा कर्म करिएगा तो परिणाम भी अच्छा होगा, शुभ फल तो मिलेगा ही मिलेगा, देर सवेर सही लेकिन मिलेगा। तो आप इतने लंबे समय से जो अपने जीवन में शुभ कर्म करते आ रहे हैं उसका फल भी आपके साथ रहेगा। आप अपने जीवन में जो दैनिक साधनाएं करते आ रहे हैं तो उनका भी कुछ ना कुछ आपको शुभ परिणाम मिलेगा। आप अपने इष्ट की भक्ति करते आ रहे हैं, अपने गुरु मंत्र की भक्ति करते आ रहे हैं, उसका भी शुभ परिणाम मिलेगा। यानी कि ये जो आप शुभ कर्म कर रहे हैं, गुरु मंत्र जपना, इष्ट मंत्र जपना, दीक्षा का मंत्र जपना और या अपने हिसाब से अपने जीवन में अच्छे कर्म करना, तो ये भी एक हमारी ढाल बन जाती है, ये हमारा एक कवच बन जाता है, बन जाता है ना कि भाई जब भी कोई बुरा प्रभाव हमारे ऊपर आने को होता है तो ये सारी चीज़ें आड़े आकर के हमारी सुरक्षा करती हैं। एक व्यक्ति ने अपना मकान मजबूत बनवाया है, बहुत अच्छे से बनवाया है, ठीक है आंधी आ रही है आने दो, लेकिन उसका बचाव हो जाता है। और जिसकी छत कमज़ोर होती है उसकी छत उड़ जाती है। आंधी किसके लिए आई? सबके लिए आई। मेरी बात समझ रहे हैं ना? आंधी सबके लिए आई, लेकिन नुकसान सबका नहीं होता, किसी किसी का होता। इसलिए पहले से ही हम अपने ग्रहों को मजबूत कर करके चलें, पहले से अपनी भक्ति साधना को मजबूत बना करके चलें, तो हमें भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे ही जो आपके पहले से ही साधना अच्छी चल रही है, पहले से आप अच्छा मंत्र पढ़ते हैं, पहले से आप अच्छा दान पुण्य करते हैं, आप नेक नियति से चलते हैं, आप अच्छे से व्यवहार सबके साथ करते हैं, आपको भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है। फिर सनातन शास्त्र में प्रारब्ध का फल भी आंका जाता है। आपका यदि प्रारब्ध बहुत अच्छा है तो कोई चीज़ आपको हिला नहीं सकती। आपने नहीं देखा कि एक व्यक्ति कई बार इतना आ, हर तरह से उसमें ऐब होते हैं, हर तरह से उसमें खोट होती है, हर तरह की उसमें बुराई होती है, और उसके बाद भी आनंदित जीवन जीता है। और जो बेचारा हर समय पूजा करता है उसे कई बार ये लगता है मैं इतना भगवान का नाम लेता हूँ, मेरे घर में खुशी आती नहीं, और ये निकम्मा व्यक्ति है, इसको सब कुछ मिल जाता है। क्यों? उसका प्रारब्ध है, उसका प्रारब्ध बहुत अच्छा है। लेकिन जब प्रारब्ध अच्छा ख़त्म हो जाएगा, जिस दिन माइनस हो जाएगा, तो उस व्यक्ति को लेने के देने पड़ जाते हैं।
तो ऐसे ही हमारे जीवन में हमने जो प्रारब्ध किया है वो भी बहुत बड़ा मायने रखता है। तो जल्दी से कोई बात सुन करके घबराए ना करें। मुझे ऐसे कुछ दर्शकों के कमेंट्स, ऐसी कुछ फ़ोन कॉल्स जो अपने बहुत ही नज़दीक हैं, बड़े डरे हुए व्यक्ति थे, तो मैंने कहा नहीं, ऐसा नहीं होता। वो आंधी वाला उदाहरण मेरा याद कीजिए, छत उसी की उड़ती है जिसकी कमज़ोर होती है, जिसने पहले से अच्छे इंतजाम किए होते हैं उसके साथ अच्छा होता है। खैर, अब मैं इस विशेष अंक में कुछ विशेष उपाय आपको बता रहा हूँ। जैसे जो व्यक्ति हनुमान जी की साधना करता है, अच्छे से हनुमान जी की साधना करता है, दिल से करता है, उसको राहु केतु का किसी प्रकार का दोष नहीं लगेगा, उसको शुभात्मक फल मिलेगा। जो व्यक्ति बटुक भैरव की साधना करता है उसको शुभात्मक फल की प्राप्ति होगी। बटुक भैरव का कौन सा मंत्र है, आइए सुने। ओम ह्रीं भैरवाय नमः। क्या बताया हमने? ओम ह्रीं भैरवाय नमः, यह हुआ भैरव मंत्र। अब एक बटुक भैरव मंत्र होता है, उसे भी पढ़ देते हैं। ओम ह्रीं बटुकाय आपदु धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं ओम। भगवान भैरव के 108 नाम पढ़ सकते हैं इस मंत्र के साथ। इस मंत्र की कितनी माला? एक या दो माला। तो ये भगवान भैरव का मंत्र है, बटुक भैरव का मंत्र है। तो ये बटुक भैरव का मंत्र जो जातक इसकी प्रतिदिन एक माला करता है या हर शनिवार इस मंत्र की तीन माला करता है या एक माला करता है, इसके साथ साथ बटुक भैरव स्तोत्र पढ़ता है या इसके साथ साथ भैरव के 108 नाम पढ़ता है, एक हज़ार ना आठ नाम पढ़ता है, या काशी का पुरादिनाथ काल भैरवम भजे इस स्तोत्र का पाठ करता है, तो हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि राहु का किसी भी प्रकार की कुदृष्टि आपके ऊपर नहीं आ सकती। अगर आप अच्छे से भैरव साधना करते हैं हर शनिवार, आसपास कोई भैरव मंदिर हो वहाँ जाएं, सरसों के तेल का दीप जलाएं, जलेबी या दो लड्डू चढ़ाएं और वहीं बैठ करके भगवान भैरव का या तो ओम ह्रीं भैरवाय नमः या ओम ह्रीं बटुकाय आपदु धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं ओम इस मंत्र को पढ़ें, या भगवान भैरव की चालीसा पढ़ें। हमने बहुत लोगों को भगवान भैरव की चालीसा भेजी हुई है, वो चालीसा पढ़ सकते हैं, या भगवान भैरव के 108 नाम पढ़ें। आप बिल्कुल सुंदरता के साथ रहेंगे, कोई परिवर्तन का आपके ऊपर नेगेटिव असर नहीं आएगा, पॉजिटिव फल की प्राप्ति होगी। अब आगे बढ़ते हैं। हनुमान जी को तो ये कमेंटमेंट है किनका? शनिदेव का। शनिदेव ने हनुमान जी से कहा है कि हे प्रभु, जो आपकी भक्ति करते हैं उनके ऊपर मेरी कुदृष्टि आ ही नहीं सकती। यानी कि हनुमान जी की भक्ति करने से डबल फायदा। भैरव का भी आपको लाभ मिल जाता है जैसे भक्ति करने से, ऐसे हनुमान जी की भक्ति करने से शनि की कुदृष्टि नहीं आती है और राहु की कुदृष्टि नहीं आती है। दो दो प्रकार से आपको लाभ मिल जाता है। और इसके साथ साथ मेरे दर्शकों, जिस घर में दुर्गा कवच प्रतिदिन पढ़ा जाता हो, जिस घर में इंद्राक्षी कवच प्रतिदिन पढ़ा जाता हो, वहाँ किसी भी प्रकार के अशुभ ग्रह की दृष्टि आपके ऊपर नहीं पड़ सकती। दुर्गा कवच, जिसका नाम कवच है, जब हम कवच बनाते हैं, कवच पढ़ते हैं तो हमारी सुरक्षा रहती है मानव से, पशु से, पक्षियों से, दानवों से और अशुभ ग्रहों से। हर प्रकार से हमारी रक्षा होती है। आप दुर्गा कवच पढ़ के देखें, आप बजरंग बाण पढ़ के देखें, कितनी अच्छी सुरक्षा हमें प्रदान होती है। तो आपकी जो दैनिक साधनाएं हैं वो भी बहुत आपको सुरक्षा देती हैं, वो भी आपका बहुत बचाव करती हैं। इसलिए एकदम भयभीत नहीं होने की आवश्यकता है। आगे बढ़ें। अब हम कुछ आपको राहु के भी उपाय बता देते हैं। बहुत लोग कहेंगे साहब राहु के तो उपाय आप बता नहीं रहे, तो आइए बुधवार के दिन या शनिवार के दिन हम कुत्ते को शाम के समय दूध, बिस्किट कोई ना कोई चीज़ देते रहें और जब दें ओम भैरवाय नमः बोल करके दें। हम किसी व्यक्ति को काला कपड़ा, काला कंबल या कोई भी ऐसी चीज़ शनिवार के दिन राहु का ध्यान करते हुए ओम राहे नमः बोल करके हम दे सकते हैं। कुत्ते को दूध पिलाने से भैरव भी प्रसन्न होते हैं और कुत्ते को दूध पिलाने से राहु भी प्रसन्न होते हैं। दूध पिलाएं या कोई भी चीज़ उसको जो वो अच्छे से खा सके वो खिलाएं। इसके साथ साथ काली चींटी, देसी शक्कर ले लें और देसी शक्कर में काला तिल मिला लें। शनिवार के दिन और बुधवार के सुबह, शनिवार के दिन और बुधवार की सुबह आप वो चींटियों को डालें। और यदि सुबह समय नहीं मिलता तो शाम को ही आप चींटियों को डालें। ओम राहे में बोल करके तिल चोली भी मिलती है बनी बनाई, या तिल चोली ले लें जिसमें कई सामग्रियां मिली होती हैं। तो वो जो चींटियों को बुधवार और शनिवार शाम को खिलाता रहे, दो चार छः हफ्ते कर दो। अब राहु तो अट्ठारह महीने के लिए चेंज हो रहे हैं, लेकिन हम केवल दो चार हफ्ते ऐसा सात हफ्ते भी कर देंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और एक नारियल का भी उपाय सुन लीजिएगा। एक नारियल ले लें, जुटा वाला, जटा वाला जो होता है जिसमें अंदर पानी होता है, जो हम कलश के ऊपर स्थापित करते हैं, उस नारियल के ऊपर सात बार काला धागा लपेटें। और जब लपेटे क्या बोलें, ओम राहे वे नमा, ओम राहे वे नमा, ओम राहे वे, सात बार ऐसे बोल करके काला धागा लपेट दें। सात सरसों के तेल की बिंदी लगाएं और उन बिंदियों पर थोड़ा-थोड़ा काला तिल छोड़ दें।
और जिस व्यक्ति की कुंडली में अशुभता के रूप में राहु आए हों तो वो व्यक्ति सिर से पैर तक सात बार उतार करके चलते पानी में प्रवाह करे शाम के समय ओम राहे वेने में बोल करके, और हाथ में नारियल लेकर के पानी के किनारे खड़ा हो जाए। क्या बोले कि हे राहु महाराज, आपकी कुदृष्टि मुझ पर मेरे परिवार पर न पड़े, पूरे विश्व में आपकी कृपा से शांति हो। ये भेंट लाया हूँ, इसे स्वीकार करें और चलते पानी में डाल दें। शनिवार की शाम को ऐसा कितने दिन करना है? सात शनिवार। चींटियों को आपने जो शक्कर और तिल डालना है वो कितनी बार डालना है? सात बुधवार या सात शनिवार, लेकिन शाम के समय। एक उपाय और बहुत बढ़िया बता रहा हूँ आपको, बहुत अच्छा इस उपाय से लाभ मिलेगा। नीला साबुन, नीले रंग का साबुन ले लें और जहाँ पर भी सार्वजनिक टॉयलेट होते हैं, शौचालय होते हैं, चाहे वो रेलवे के हों, कहीं के भी हों, होते हैं जो जहाँ भी लोग हाथ पैर धोते हैं, तो शाम के समय राहे वने में बोल करके वो नीला साबुन वहाँ रखाएं। राहु का ध्यान करके हम आपको विश्वास दिलाते हैं, राहु का किसी भी प्रकार का अशुभ आपके जीवन में नहीं आएगा। कबूतरों को बुधवार के दिन आप क्या करें, बाजरा खिलाते रहिए। दिन में किसी भी समय समय आपके ऊपर राहु की अशुभता कतई नहीं आएगी। और आप जैसे मैंने बताया भैरव चालीसा पढ़ते हैं, और ख़ास तौर से जो भगवान शिव की भक्ति करते हैं, हनुमान जी की भक्ति करते हैं और भैरव की भक्ति करते हैं, तो उन्हें किसी भी प्रकार के राहु की उपाय की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन फिर भी आप करना चाहें तो जो मैंने एक नारियल का उपाय बताया ये आप कर लें, चींटियों का उपाय कर लें, कबूतर को बाजरा डाल दें, तो इसी से आपके राहु प्रसन्न हो जाएंगे। क्योंकि देखो, सभी को कुंडली देखनी नहीं आती। आप सुन, बहुत सी बातें हमसे सुन लेते हो और कई बार घबरा जाते हो, तो सभी को पता नहीं होता मेरा क्या लगन है, मेरी राशि क्या है, मेरे लिए राहु कहाँ बैठे हैं, कहाँ दृष्टि डाल रहे हैं, सबको नहीं पता होता ना। तो जिसे कुछ भी नहीं पता, जो आज मैंने उपाय बताए इस वीडियो को दो तीन बार सुन लें और इत्मीनान के साथ उसमें से एक दो उपाय कर लें। मैं पूर्ण विश्वास के साथ कहता हूँ, ईश्वर कृपा से आपके ये अट्ठारह महीने सुख शांति से बीतेंगे। राहु का कोई दुष्प्रभाव या कुप्रभाव आपके ऊपर नहीं आएगा। जो व्यक्ति कमीशन का कार्य करते हैं, शेयर मार्केट का कार्य करते हैं, छोटे या बड़े टेंडर लेते हैं, सामान की इधर से उधर ट्रांसपोर्टेशन करते हैं या कुछ भी करते हैं, ऐसे लोगों को राहु के उपाय ज़रूर करने चाहिए, ज़रूर करने चाहिए। जो व्यक्ति चाहे छोटी कमीशन का काम करते हैं या बड़ी कमीशन का काम करते हैं, चाहे वो कमीशन लकड़ी से आती है, लोहे से आती है, स्क्रैप से आती है, किसी भी चीज़ से आती है, उन्हें राहु से संबंधित छोटे मोटे उपाय जरूर करने चाहिए।
कहीं बकरा बकरी मिल जाए तो उनको आप बुधवार के दिन या शनिवार के दिन पत्ते खिलाइए। जो पत्ते वो खाते होते हैं बाज़ार से मिल जाते हैं, या जिनके वो हों उन्हें कुछ पैसे भी आप दे सकते हैं। और जो सफाई कर्मचारी होते हैं, सफाई कर्मचारी जो भी आपके आसपास कॉलोनी में आते हैं, कहीं आते हैं, तो शनिवार की सुबह कुछ पैसे से उनकी मदद करिएगा। उन्हें आप जो भी दे सकती हैं, देखो भाई अच्छा लगता है, वो भी मेहनत करते हैं, तो जो भी आपके आसपास सफाई कर्मचारी आते हैं उन्हें सौ पचास दो सौ रुपये राहु का ध्यान करते हुए दान करिए, दीजिएगा। इससे भी आपके राहु प्रभावित होते हैं और आपको लाभ मिलता है। बस इससे ज़्यादा बताऊंगा तो आप बोर हो जाएंगे। इतना ही यदि आप इनमें से कोई भी अच्छे से उपाय कर लेंगे तो मेरे दर्शकों मुझे पूर्ण विश्वास है आपके जीवन में सुख शांति आएगी। इसी के साथ साथ आप और ज़्यादा गहराई में जाना चाहते हैं कि विशेष मेरे जीवन पर राहु का क्या फ़र्क पड़ेगा, मेरे जीवन में राहु क्या परिवर्तन लेकर के आएंगे, तो उसके लिए आप किसी भी निकटतम किसी मर्मज्ञ से विशेष प्रकार से अपनी कुंडली दिखा सकते हैं। क्योंकि देखो सभी की कुंडलियों में अलग-अलग प्रकार की ग्रह अपनी अपनी स्थिति में बैठे होते हैं, तो अधिक सटीकता के लिए आप किसी को अपनी कुंडली दिखाएं। कुंडली ना हो तो हाथ की रेखाएं दिखाएं, उससे भी आपको बहुत बड़ी मदद मिल सकती है। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार।
भगवान से जुड़ो और भगवान को से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।